जय महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ भले चंगे होंगे, मज़े में होंगे। दोस्तों, हर व्यक्ति अपने जीवन में चाहता है कि वो किसी न किसी मुकाम पर पहुँचे। हर व्यक्ति अपनी लाइफ को लेकर के, अपने परिवार को लेकर के या अपने सामाजिक ढांचे को लेकर के कोई एक सपना देखता है, कोई एक चित्र उसके सामने होता है कि मैं यहाँ पहुँचूँगा, इस जगह पहुँचूँगा, इस तरह का मेरा आवास होगा, मेरा घर होगा, मेरा बंगला होगा, ऐसी मेरी गाड़ी होगी, इस तरह की मेरी नौकरी होगी या ऐसा मेरा व्यापार होगा। इस तरह के वो कोई ना कोई हर व्यक्ति अपने दिमाग में एक संपूर्ण दुनिया लेकर के चलता है और उसका वो पिक्चर लेकर के चलता है कि उस दुनिया में उसकी जगह कैसी होगी और कितने समय तक होगी। हर व्यक्ति इस तरह का प्रयत्न करता है और इन सारी चीज़ों के लिए व्यक्ति को चाहिए पैसा, क्योंकि आज का जो समय है, इस समय का एक तरह से ऐसा मान लीजिए कि जो भगवान है वो पैसा ही है। यदि आपके पास पैसा है तो आपकी हर जगह पूछ होगी, आपकी हर जगह मांग होगी, आपको हर जगह बहुत ही अच्छे से बुलाया बैठाया जाएगा, मान सम्मान दिया जाएगा। और यदि आपके पास में किसी भी कारणवश यदि पैसा नहीं है तो समझ लीजिए उस व्यक्ति की फिर कहीं पर भी कोई जगह नहीं रहती है। तो ये जो समाज है इस समय का, ये ऐसा है कि जो पैसे का प्रधान है, जिसके पास में पैसा है उसे हर तरफ से बुलाया बैठाया जाता है, उसका मान सम्मान किया जाता है। तो आज जो मैं उपाय आपको बताऊंगा, ये उपाय ऐसा ही है कि इस उपाय के चलते आपके पास में पैसा आने लग जाएगा। मैं जो नंबर बताऊंगा उसको आप लिख करके रख लेते हैं तो इसके चलते ये नंबर्स इतने पावरफुल है, सारी ही चीज़ जो संपूर्ण एक है वो इतना पावरफुल है कि वो अपने आप में पैसों को खींचता है। जैसे कि आपने देखा होगा कि जो लौह चुंबक होता है, मैग्नेट, वो जितना पावरफुल होता है उसको यदि आप कहीं पर रख देंगे तो आसपास की जितने भी लोहे की चीज़ें हैं उसको खींच लेता है अपने पास। इसके लिए आपको कोई एक्स्ट्रा प्रयत्न नहीं करना पड़ता है। इसी तरह के कुछ ऐसे नंबर हैं, कुछ ऐसी चीज़ें हैं, तंत्र है, यंत्र है, मंत्र हैं, टोने टोटके हैं कि जो स्वतः अपने आप धन को खींचते हैं। आपने देखा होगा कि कोई व्यक्ति बड़ी ही आसानी से अपने जीवन में बहुत बड़ी सफलता को हासिल कर लेता है। वो व्यक्ति भी आप ही के जैसे काम करता था, आप ही के साथ का था, लेकिन एकदम से उसकी प्रोग्रेस हो जाती है। तो इन सारी चीज़ों के पीछे ऐसी ही वजह जिम्मेदार होती है कि जिससे पैसा उसके तरफ खींचा चला आता है। तो दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि हम इस चैनल के माध्यम से हमारे प्राचीनतम ग्रंथों में छुपे हुए कई ऐसे गूढ़ रहस्य हैं जिसके बारे में जानकारी प्रदान करते हैं। तो यदि आप भी इसी तरह की जानकारी में रुचि रखते हैं, इसी तरह के ज्ञान के बढ़ावे को यदि आप ज़्यादा प्रसार करने में मानते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
तो चलिए दोस्तों, मैं बता देता हूँ आपको कि आपको कौन से नंबर लिखने हैं। इन नंबरों को आपको हो सके तो भोजपत्र पर लिखें, कुमकुम से लिखें भोजपत्र पर। यदि आपके पास में भोजपत्र नहीं है तो कोई प्लेन वाइट पेपर ले लीजिए, कागज़ ले लीजिए, उसको आप हल्दी से रंग दीजिए, हल्दी को पानी वाला करके उससे आप उसको रंग दीजिए। उस पर लाल कुमकुम से आपको इस नंबर को, जैसे मैं इमेज आपको बता देता हूँ, इमेज कि इस तरह की इमेज है, इस इमेज को आपको एज it is ऐसा ही उसमें बना लेना है। और बनाने के बाद में आप इसमें कोई भी, आपको जो कोई भी माता लक्ष्मी का मंत्र याद आए या उनकी लक्ष्मी स्तुति या लक्ष्मी चालीसा, कोई भी जो आपके मन से प्रकट हो, जो आपको अत्यंत प्रिय लगती हो, ऐसा मंत्र या कोई भी स्तुति आप लक्ष्मी जी की करें। नहीं कर पाते हैं तो प्रार्थना करें, घी का दीपक जलाएं, दो अगरबत्ती करें। इसके बाद में इस यंत्र को आप अपने पर्स में रख लें, अपने पर्स में रख लें, अपने बिजनेस की जगह पर रख लें, कहीं पर भी रख लें। ये इतना असरकारक है कि ये अपने आप आपका जो कोई भी काम होगा उसको बढ़ावा देने लग जाएगा। यदि आप जॉब करते हैं, बिजनेस करते हैं, एक्स वाई जेड कोई भी चीज़ करते हैं, उसमें आपकी अपने आप प्रगति होने लग जाएगी। आप जहाँ कहीं भी चाहें इसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि आप इसको ध्यान से अपनी नज़रों में बसा लेते हैं, दिमाग में बसा लेते हैं, तो जब भी कोई काम करने के लिए जाएं, आंख बंद करके इसको थोड़ी देर देख लें। यदि ये नहीं हो पाता है तब तक आप इसको ऐसे निकाल करके थोड़ी देर देखें और कामना करें संपूर्ण भाव से। जो कुछ भी इस सचराचर जगत में दृश्यमान है वो सारा ही कुछ आपके भाव से पैदा हुआ है और आपके भाव के चलते ही वो आपको प्राप्त होता है। तो इसे संपूर्ण भाव के साथ में देखें, अपनी पर्स में रख लें दोबारा से और काम के लिए निकल जाएं। आप देखेंगे जिस किसी भी कार्य में आप इसका इस्तेमाल करेंगे आपको उसमें अचूक सफलता मिलेगी। इसको आप किसी भी दिन बना सकते हैं, लेकिन बनाना है दिन के समय। लेकिन यदि कोई शुभ नक्षत्र में, शुभ घड़ी में बनाते हैं तो वो ज़्यादा अच्छा होता है। बाकी आप इसको किसी भी दिन बना सकते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, अब इसी उपाय के साथ मुझे दीजिए विदा और आप लोग देखते रहिए DIVYA PRAKASH और अपने जीवन में लाभान्वित होते रहिए। धन्यवाद।